रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध का आज सातवां दिन है। 40 मील दूरी तक फैला रूसी टैंकों का और अन्य वाहनों का काफिला धीरे धीरे कीव की ओर बढ़ रहा है। वहीं यूक्रेन के दूसरे शहर खार्किव में भी रूस का हमला तेज हो गया है। रूसी जो हमलावर हैं लगातार खार्किव में उतर रहे हैं और सेना के मेडिकल सेंटर पर हमला कर दिया है। यूक्रेन की सेना भी डटकर रूसी हमलों का जवाब दे रही है। बता दें कि देश की राजधानी कीव में करीब 30 लाख लोग रहते हैं। रूसी सेना की ओर से कीव और खार्किव में बमबारी भी तेज कर दी गई है। खार्किव में आज सुबह रूसी पैराट्रूपर्स उतरे थे, जिन्होंने हॉस्पिटल को निशाना बनाया। फिलहाल वहां गोलाबारी हो रही है। उधर रूसी सेना ने दक्षिणी शहर खैरसान के दो ठिकाने, बंदरगाह और रेलवे स्टेशन पर भी कब्जा कर लिया है। दो दिनों की राहत के बाद आज कोरोना के मामले फिर से बढ़ गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटों में कोरोना के सात हजार पाँच सौ चौवन नए मामले सामने आए हैं, जो कि कल की तुलना में छह सौ उनतालीस ज्यादा हैं। वहीं इस दौरान 223 लोगों की मौत हो गई। सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि देश में अब केवल पिचासी हजार छह सौ अस्सी सक्रिय मामले ही बचे हैं। सक्रिय मामलों में भारी कमी का मतलब है कि कोरोना संक्रमित मरीज तेजी से स्वस्थ हो रहे हैं। वहीं महामारी की शुरुआत से अब तक स्वस्थ होने वाले कुल मरीजों की संख्या चार दशमलव दो तीन करोड़ हो गई है। रोजाना संक्रमण दर की बात करें तो ये केवल एक फीसदी रह गई है, जो कि राहत भरी खबर है। वहीं रिकवरी दर की बात करें तो ये बढ़कर अंठानवे दशमलव छह शून्य फीसद हो गई है।